ओम शांति। बाबा ने हम सबको बहुत सुंदर टाइटल दिया है। तुम महावीर हो, हनुमान हो, अंगद हो, माया तुम्हारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती। चाहे माया के सारे जनरल्स तुम्हारा पैर उठाने की कोशिश करें, तुम्हें कोई हिला भी नहीं सकेगा। कल्प कल्प तुमने इस माया को जीता है, अब भी तुम इसको जीतोगे। तुम्हें अपनी अवस्था को ऐसा अचल अडोल बनाना है कि किसी के भी बुरे शब्दों का प्रभाव स्थिति पर न पड़े। जो कुछ हो उसको साक्षी भाव से देख सकें। हमारी एक्सपेक्टेशंस के विरुद्ध सब कुछ होता रहे, उसमें भी हमारी स्थिति विचलित न हो, हमारी खुशी न जाए, हमारी शांति नष्ट न हो जाए, हमारी स्थिति बिल्कुल नष्ट न हो जाए। हमें ऐसा अचल अडोल बनना है ताकि विनाश के महाकाल में हम सब कुछ सहज भाव से पार कर सकें, देख सकें। क्योंकि विनाश की प्रक्रिया कोई छोटी प्रक्रिया नहीं है। इसी बाबा के महावाक्य से हम सब कुछ समझ सकते हैं कि जो कुछ तुम इन आंखों से देखते हो वो सब नहीं रहेगा। कितनी बड़ी चीज है, वो सब कुछ नहीं रहेगा। कितना बड़ा चैलेंज है। तो हम सभी अपनी स्थिति को अचल अडोल बनाने के लिए एक तो योग अभ्यास पर बहुत ध्यान दें, लंबे समय का अशरीरीपन, लंबे समय का स्वमान का अभ्यास और लंबा समय आठ घंटे योग साधना, स्मृति स्वरूप रहने की साधना ही हमें अचल अडोल स्थिति की ओर ले चलेगी। कोई कहे मेरा तो योग ही नहीं लगता, मेरी तो प्योरिटी ही ढीली है, मैं अचल अडोल हो जाऊंगा। भूल जाएं अचल अडोल स्थिति को। लेकिन दूसरी इंपॉर्टेंट बात एक और है, ज्ञान की बाबा की ऐसी ऐसी बातें हैं जो एक एक रत्न याद आते ही हमें एक रस कर देता है, हमारी खोई हुई खुशी को वापस ले आता है, हमारी स्थिति जो हलचल में आ गई उसे अचल बना देता है। हम डोल गए हों, विचलित हो गए हों, अडोल हो जाते हैं। इसलिए कम से कम सोलह या पच्चीस ऐसी पावरफुल पॉइंट्स बाबा की मुरलियों से निकाल कर नोट करें।
जो आपको बल देती रहें, जिनको पढ़ते ही ईश्वरीय नशा चढ़ जाए, जिनको पढ़ते ही एकदम मन आनंद विभोर हो जाए, जिनको पढ़ते ही हमारी सोई हुई स्मृतियाँ पुनः जग जाएँ। क्योंकि अचल अडोल बनने के लिए हमें आत्मिक शक्ति की, संपूर्ण आत्मिक शक्ति की बहुत ज़रूरत है। ज्ञान के बल से हम स्वयं को एनर्जेटिक करते चलें। जितना जितना हम खुश और आनंद में रहते हैं, हमारी एनर्जी बढ़ती जाती है। ईश्वरीय नशा और स्वमान हमें बहुत पावरफुल बना देता है और ये सब इकट्ठा होकर हमें अचल अडोल बनाते हैं। तो ये एक दिन का काम नहीं है कि हम चाहें मुझे अचल अडोल रहना है और हम रह लें। एक लंबे समय की ये सभी साधनाएँ हमें इस स्थिति की ओर ले चलेंगी। लेकिन हमें एक अभ्यास तो रोज ही करना चाहिए। हम अपने को काम देकर रखें कि ये बात अगर मेरे पास आएगी तो मैं अपनी स्थिति को विचलित नहीं होने दूँगी, नहीं होने दूँगा। उसके लिए मैं ये पॉइंट याद रखूँगा। मान लो कोई व्यक्ति मुझ पे गुस्सा करता है तो मैं अपनी स्थिति को बिगाड़ूँगी नहीं। उस टाइम मैं याद रखूँगी कि मुझे शांत रहना है, ये आत्मा परवश है, इसको मुझे अच्छे वाइब्रेशंस देकर इस परवश स्थिति से बाहर निकालना है। मैं उसे डिबेट नहीं करूँगी, उसकी बातों का उत्तर नहीं दूँगी। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हम ले सकते हैं। सेवाओं में उतार चढ़ाव होते हैं, स्थिति बिगड़ती है। संबंधों में कोई आपका अपमान करता रहता है, कोई आपको कुवचन बोलता रहता है, स्थिति बिगड़ती रहती है। तो एक तो संकल्प करें मुझे अपनी स्थिति बिगाड़नी नहीं है, और नहीं बिगाड़नी तो इसके लिए ये पॉइंट मुझे याद रखनी है। तो इस तरह ज्ञान योग की साधना से हम अचल अडोल स्थिति को प्राप्त करेंगे और विनाश को खेल की तरह एंजॉय करेंगे। ओम शांति।